दिल्दार सिंग राथोर रिटायर आरो दिल्दार निदन नमस्कार निवर्शारानी आप देखरें बीके नूस बसोकल्यान सीमसी के रिटायर आरो दिल्दार सिंग राथोर का 20 अक्टोबर 2022 को दिल का दोहरा पढ़ने से हुआ निदन इनका अंतिम संसकार 21 अक्टोबर 2022 को खानापर रोट के समशान भूमी में सुभर 9 बजे किया जाएगा बताये जायरा है कि दिल्दार सिंग राथोर को आज दुफेर दिल का दोहरा पढ़ा और उन्हें बिदर हॉस्पिटल ले जा रहे थे के रास्ते में मन्ना खली पर उन्होंने अंतिम सासली और 62 साल की उम्र में वो दुनिया को अलविदा कह दी लगबग 29 साल से जादा सीमसी बसो कल्यान में बतार आरो के पोस्ट पर अपनी डूटी करते रहें 30 जुन 2021 को उनका रिटार्मेंट हुआ रिटार्मेंट के बाद वो अपने फैमिली के साथ सिटी के शिवाजी नगर में रह रहे थे अज 20 अक्टोबर 2022 को 62 साल की उमर में सब को अलविदा कह दिया सेमसी कांसिलर की लापरवाई से वाट के लोग परेशान AR के गीरी, सिल्क आइंड सारी, राज एलेक्ट्रोनिक्स आइंड होम अप्लाई SPS टायर, टोटल टायर, सलूशन इन वन यूट आलाइट इंडस्ट्री, AAC ब्लॉक, कंस्ट्रक्ट यूर ड्रीम, होम इद कॉलिटी प्रोडम बसोकलैन सिटी के वाट नमबर 12 ताजपुरा भाजी मार्केट में ड्रेन भरे पड़े, उसे साफ करने वाला कोई नहीं ड्रेन का गंदा पानी घरों में खुस रहा है, जिसे वाट के लोग कॉंसलर पर नाराज वार्ड नमबर 12 ताजपुरा बाजे मार्केट में पिछले कई दिनों से ड्रेनेज को साफ किया गया और ना ही रोड पे गिरे कचरे को हटाया गया रोड पर जमा कचरा ड्रेनेज में जाने से ड्रेन जाम हो गया है। जिसके चलते ड्रेनेज का गंदा पानी रोड से घरों में खुश रहा है। जैसे और भी कई बिमारी उत्पन होती है। हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राब कीजिए, लाइक कीजिए, शेर कीजिए और कमेंट कीजिए।